हमारे दांतों का संबंध स्वास्थ्य से भी है और सौंदर्य से भी। दांत साफ, सुंदर और मजबूत बने रहे तो चेहरा सुंदर दिखाई देता है। दांतों से सही काम लेकर ही आहार ठीक से पचा सकते हैं और शरीर को स्वस्थ तथा मजबूत बनाए रख सकते हैं। ऐसा तभी संभव हो सकता है जब लंबे समय तक हमारे दांत न सिर्फ मौजूद ही रहें बल्कि स्वस्थ और सुंदर और मजबूत भी रहें। इसके लिए हमें दांतों की उचित देखभाल करना काफ़ी ज़रूरी होता है। देखभाल की बात करें तो सबसे ज़रूरी है कि अच्छे पेस्ट से दांतों की सफाई करना। तो आज हम इस वीडियो में आपको दो मेडिकली टूथपेस्ट बताएंगे जो काफ़ी बेहतर काम करते हैं, क्योंकि नॉर्मल आप जो टूथपेस्ट लेते हैं उससे उतने बेहतर सफाई नहीं होती, जो मेडिकली टूथपेस्ट होते हैं वो ज़्यादा बेस्ट काम करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज हम बात करेंगे इमोफार्म आर और RA Thermosil toothpaste के बारे में। अधिकतर लोग मेडिकली टूथपेस्ट में सेंसोडाइन का ही इस्तेमाल करते हैं, नहीं तो नॉर्मल टूथपेस्ट का इस्तेमाल करते हैं, जबकि सबकी MRP आपको लगभग आसपास ही पड़ेगी। आप कोई भी टूथपेस्ट ले, चाहे कोलगेट ले, चाहे सेंसोडाइन ले, चाहे इमोफार्म ले या थर्मोसिल ले, सबकी टूथपेस्ट की MRP लगभग आसपास ही रहेगी। तो क्यों ना बेस्ट टूथपेस्ट का इस्तेमाल करें जिससे हमारे दांतों की सफाई भी अच्छी तरह से हो और दांत में कोई समस्या भी नहीं हो। तो पहले इन दोनों टूथपेस्ट के कुछ कॉमन बातें जान लेते हैं दोस्तों, उसके बाद जानेंगे कौन सा बेस्ट है, कौन सा आप कब इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले इमोफार्म are toothpaste की बात करें तो ये स्विस फार्मूला पर तैयार किया गया है। यह लीडर्स हेल्थ केयर द्वारा कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है और JL Madison द्वारा मार्केटिंग किया जाता है। इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें कैल्शियम कार्बोनेट, पोटेशियम नाइट्रेट और सोडियम क्लोराइड से बनाया जाता है। इसके 100 ग्राम की MRP 130 रुपये है इस समय। इसके मुख्य फ़ायदे की बात करें तो दांतों का पीलापन दूर करता है, बाहरी दाग धब्बे हटाता है, जैसे काला वाला दाग धब्बे तो उसे भी हटाता है। संवेदनशील दांतों को प्रभावी ढंग से ठीक करता है, यानी जो दांत संवेदनशील होते हैं, जैसे उसमें खुड़ला हो, छेद हो या दर्द करता हो या हल्का फुल्का हिलता उलता हो या अंदर से उसमें कमजोरी हो तो उसे ठीक करता है और आपके दांतों को मजबूत करता है। तो काफ़ी बेस्ट काम करता है इमोफार्म आर. अब RA Thermosil toothpaste की बात करें तो ये इक्पा कंपनी द्वारा बनाई जाती है। ये फ्रेश मिंट फ्लेवर में आपको मिल जाएगा। इसके 100 ग्राम की MRP 127 रुपये है। इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें पोटेशियम नाइट्रेट 5% और सोडियम मोनोफ्लोरोफॉस्फेट 0.7% इसमें पाया जाता है। अगर इनएक्टिव इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें sorbitol, glycerin, hydrated silica, polyethylene glycol, titanic dioxide, sodium saccharin, sodium benzoate, purified water से मिलकर बना होता है। इसका इस्तेमाल आप अधिकतर दांतों में झंझनाहट, जैसे कोई आप गर्म ठंडा या कुछ खाते हैं तो आपके दांतों में झंझनाहट होती है, तो इसका इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा होता है। और इसके बाद दांतों में गंदगी, पीलापन, कालापन में भी इसका इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। इससे टूथपेस्ट करने पे आपके मुंह में ताजगी महसूस होता है, क्योंकि इसमें ग्लिसरीन पाया जाता है, मुंह में ताजगी और फ्रेश महसूस होता है। काफ़ी बेस्ट इसका भी रिजल्ट आता है।
अब बात करें दोस्तों दोनों में बेस्ट कौन है, इमोफार्म आर की आर ए थर्मोसिल। अधिकतर लोग मार्केट में इतना ज़्यादा प्रचार टीवी पे आता है कि सेंसोडाइन का, तो अधिकतर लोग सेंसोडाइन का इस्तेमाल करते हैं, जबकि सेंसोडाइन से कहीं ये बेहतर टूथपेस्ट है। और एक प्रकार आप देखते हैं कोई भी टूथपेस्ट इस्तेमाल करें बिना पैसा ही उतना ही आसपास लगेगा। 100 ग्राम का लेंगे तो 100 रुपये के आसपास ही आपका पैसा लगेगा, चाहे आप डाबर का ले, चाहे सेंसोडाइन ले, चाहे कोई भी कोलगेट ले, आपके 100 रुपये के आसपास। तो क्यों ना बेहतर ले। तो सबसे बेस्ट इन दोनों आर ए थर्मोसिल और इमोफार्म में बात करें तो इमोफार्म आर काफ़ी बेस्ट काम करता है। ये दर्द में भी आपको राहत देता है, आपके दांतों की कमजोरी भी दूर करता है, पीलापन भी हटाता है, यानी सब ज़्यादा बेस्ट काम करता है। उसके बाद आर ओ थर्मोसिल उतना बेस्ट, आर ओ यानी इमोफार्म इतना नहीं है, लेकिन यह भी बेस्ट काम करता है, लेकिन सबसे बेस्ट करता है इमोफार्म are. R A Thermosil अधिकतर काम करता है, जैसे दांतों में झंझनाहट होती है, जैसे जिस दांत में छेद होते हैं उसमें पानी जाना, ठंडा गर्म या खाना खाने में झंझनाहट होना, तो उस समय तो आर ए थर्मोसिल काफ़ी बेस्ट काम करता है। लेकिन और सब और समस्याएं जो होती है, जैसे पीलापन हो गया, दांतों का हिलना, यानी दांतों में मसूड़ों में दिक्कत, ये सब हो गया, मसूड़ों में दिक्कत, कोई परेशानी, यानी दांतों में कोई भी परेशानी, सबसे ज़्यादा दर्द दर्द की परेशानी, इसमें इमोफार्म आर काफ़ी बेस्ट काम करता है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों इमोफार्म आर सबसे बेस्ट है अगर मेडिकली तौर पे आप टूथपेस्ट का इस्तेमाल करना चाहते हैं। वैसे अगर आपको भी दांतों में परेशानी है तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं और इस्तेमाल करें। नॉर्मल टूथपेस्ट इस्तेमाल करने से बेहतर है कि आप मेडिकली टूथपेस्ट इस्तेमाल करें, आपके दांतों में कोई भी कमजोरी कभी नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।